नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Daily Study में। इस वीडियो में wartman me kon kya hai से संबंधित मोस्ट इंपोर्टेंट 55 एमसीक्यूज लगाएंगे और ये अपडेट 31 मार्च 2021 तक का है। अगर इसके बाद कहीं भी बदलाव होता है तो हम आपको वीडियो के जरिए अपडेट कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और आपको बताना चाहूँगा, पिछले एक सप्ताह से हमने आपके लिए कोई भी वीडियो अपलोड नहीं कर पाया था। इसके पीछे एक मुख्य कारण ये था कि पिछले एक सप्ताह से हम वेबसाइट पर काम कर रहे थे और फाइनली आपका वेबसाइट तैयार हो चुका है। वेबसाइट का नाम है Daily Study dot O R G. अब Daily Study dot O R G पर आप विजिट कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग चेक कर लीजिएगा और यहाँ पे भी आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, नौसेना के अध्यक्ष कौन है? Who is the chief of naval staff? नौसेना के वर्तमान अध्यक्ष एडमिरल करमबीर सिंह है। ऑप्शन नंबर ए सही जवाब है। और नौसेना की स्थापना कब हुई थी? 26 जनवरी 1950 को। हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर टू, थल सेना के अध्यक्ष कौन है? Who is the chief of army staff? थल सेना के वर्तमान अध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरवाने हैं। और यहीं पे कमांडर इन चीफ ये कौन होता है थल सेना का? तो ध्यान रखिएगा, हमेशा राष्ट्रपति होता है commander in chief Indian army का। जैसे कि वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है? रामनाथ कोविंद, तो यही होगा। और थल सेना के अध्यक्ष तो यही है मनोज मुकुंद नरवाने। और थल सेना की हेडक्वार्टर जो है नई दिल्ली में है। और ये थल सेना किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? Ministry of defence. और थल सेना की स्थापना कब हुई? 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे को। और आप लोग ये बताइएगा कि रक्षा मंत्री वर्तमान में कौन है जिसके अंदर थल सेना आता है? रक्षा मंत्री का नाम बताइएगा। अगला प्रश्न देखिए, वायुसेना के अध्यक्ष कौन हैं? Who is the chief of air staff? वायुसेना के अध्यक्ष air chief marshal Rakesh Kumar Singh Bhadauria है। और वायुसेना की स्थापना कब हुई? 8 अक्टूबर 1932 को। हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में। और इसी वजह से हर साल 8 अक्टूबर को इंडियन एयरफोर्स डे मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 4, मुख्य न्यायाधीश कौन है? Who is the chief justice of India, जिसे आप सी जे आई कहते हैं। वर्तमान में सी जे आई कौन है? यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वर्तमान में शरद अरविंद बोबड़े हैं। Option number D. Question number 5, मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? Who is the chief election commissioner of India?
मुख्य चुनाव आयुक्त वर्तमान में सुनील अरोरा है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही जवाब। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत के महान्यायवादी कौन है? महान्यायवादी को इंग्लिश में अटॉर्नी जनरल कहते हैं और वर्तमान में अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है? यह है आपका K K Venugopal, option number D. Question number seven, Bharat के सोलिसिटर जनरल कौन है? Who is the solicitor general of India? Attorney general के ठीक एक नीचे पद होता है सोलिसिटर जनरल और ये वर्तमान में तुषार मेहता है, option number B. Question number eight, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है? Who is the comptroller and auditor general of India? Option number A Girish Chandra Murmu. Question number nine, मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? Who is the chief who is the chief economic adviser of India? वर्तमान में economic adviser of India Krishnamurthy Subramanian है, option number C. Question number दस, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? Who is the national security adviser of India at the present moment? Right answer option number A Ajit Doval जो है वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, महिला आयोग की अध्यक्ष कौन है? Who is the chairperson of National Commission for Women? ये आपका रेखा शर्मा होगा, ऑप्शन नंबर सी। और महिला आयोग को इंग्लिश में एनसीडब्ल्यू कहते हैं, यानी कि नेशनल कमीशन फॉर वीमेन। और एनसीडब्ल्यू की स्थापना उन्नीस सौ बानवे में हुई थी, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। और इसका पहला महिला आयोग के अध्यक्ष कौन थी? जयंती पटनायक। क्वेश्चन नंबर बारह, राज्यसभा के सभापति कौन हैं? Who is the chairman of Rajya Sabha? Rajya Sabha के सभापति हमेशा उपराष्ट्रपति होता है, ठीक ना, वाइस प्रेसिडेंट। और वर्तमान में उपराष्ट्रपति कौन है? वेंकैया नायडू। तो यही सही जवाब है ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर तेरह, राज्यसभा के उपसभापति कौन है? सभापति तो वेंकैया नायडू है, तो ऑप्शन ए तो अब नहीं होगा। राज्यसभा के उपसभापति यानी कि डिप्टी चेयरमैन हरिवंश नारायण सिंह है, option number B. Question number चौदह, राज्यसभा के विपक्ष का नेता कौन है?
Who is the leader of opposition in Rajya Sabha? Rajya Sabha के विपक्ष का नेता मल्लिकार्जुन खड़गे है, option number B. Question number 15, Lok Sabha अध्यक्ष कौन है? Who is the speaker of Lok Sabha at the moment? वर्तमान में स्पीकर लोकसभा के ओम बिरला है, option number A. Question number 16, Lok Sabha के महासचिव कौन है? Very important question. Who is the secretary general of Lok Sabha? तो यह होगा आपका Utpal Kumar Singh, option number B. हाल ही में बने हैं इसलिए आपको उसको ध्यान रखना होगा। अगला देखिए ट्राई, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, ट्राई के अध्यक्ष कौन है? ट्राई के अध्यक्ष राम सेवक शर्मा है, ऑप्शन नंबर सी। और ट्राई का फुल फॉर्म क्या होता है? Telecom regulatory authority of India. और ट्राई की स्थापना कब हुई? 20 फरवरी 1997 यानी कि उन्नीस सौ संतानवे में। ट्राई की स्थापना कहाँ पे हुई है? हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। क्वेश्चन नंबर 18, आईबी के निदेशक कौन है? Who is the director of IB? IB मतलब इंटेलिजेंस ब्यूरो, घातक डिपार्टमेंट है आईबी। आईबी के निदेशक वर्तमान में अरविंद कुमार है और आईबी का पूरा नाम इंटेलिजेंस ब्यूरो होता है और आईबी का हेडक्वार्टर्स नई दिल्ली में है। स्थापना अठारह सौ सतासी को की गई थी और वर्तमान डायरेक्टर तो यही है अरविंद कुमार। और सबसे इंपॉर्टेंट आईबी का मोटो, मोटो क्या है? ऑलवेज अलर्ट, मतलब हमेशा सक्रिय रहो। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, राव, जिस तरह से एक आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो है ना, उसी से संबंधित ये भी है, उसी तरह का ये भी जो है संस्थान है राव। राव के प्रमुख कौन है? देखिए आईबी के बारे में उतना नहीं पूछा जाता है जितना राव के बारे में पूछा जाता है, क्योंकि राव के बारे में उतना स्टूडेंट्स को पता नहीं है जितना आईबी के बारे में जानते हैं। तो राव के प्रमुख वर्तमान में सामंत गोयल है, ऑप्शन नंबर डी। और राव का पूरा नाम जो है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग होता है और राव का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसकी स्थापना 21 सितंबर 1968 को की गई थी और चीफ तो यही है सामंत गोयल। क्वेश्चन नंबर 20, सीबीआई के महानिदेशक कौन हैं? Who is the director of CBI? CBI के वर्तमान महानिदेशक प्रवीण सिन्हा है, ऑप्शन नंबर ए। सीबीआई का पूरा नाम क्या होता है? Central bureau of investigation, headquarter New Delhi में है और इसके संस्थापक कौन है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी कि भारत सरकार। और सीबीआई की स्थापना 1 अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ को की गई थी और चीफ तो यही है प्रवीण सिन्हा।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस, एनआईए के महानिदेशक कौन हैं? यानी कि डायरेक्टर जनरल ऑफ एनआईए कौन है? यह है आपका वाईसी मोदी। वाईसी मोदी मतलब योगेश चंद्र मोदी, ठीक ना। एनआईए की पूरा नाम क्या होता है? नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, और इसके संस्थापक है राधा विनोद राजू। और इसकी स्थापना एनआईए की कब हुई? 2009 में। और चीफ तो यही है योगेश चंद्र मोदी यानी कि वाईसी मोदी। हेडक्वार्टर कहाँ? नई दिल्ली। 22 नंबर, सेबी के अध्यक्ष कौन है? बहुत ज़्यादा पूछा जाता है सेबी के बारे में। सेबी के अध्यक्ष वर्तमान में अजय त्यागी है, ऑप्शन नंबर सी। सेबी का पूरा नाम क्या होता है? Securities and exchange board of India. और सेबी की स्थापना कब हुई? 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को। हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। और चेयरपर्सन तो वही है, अजय त्यागी है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 23, मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? तो देखिए यहाँ पे सूचना के जगह पर अगर चुनाव आयुक्त रहता तो आप लोग क्या करते? चुनाव आयुक्त तो सुनील अरोड़ा है, इसलिए ऑप्शन सी नहीं होगा। यहाँ पे सूचना आयुक्त है तो आपको ध्यान रखना है कि मुख्य सूचना आयुक्त यशवर्धन कुमार सिन्हा है, ठीक ना। और इंग्लिश में क्या कहते हैं? Information commissioner of India Yashvardhan Kumar Sinha. अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 24, आईआरडीए के अध्यक्ष कौन है? आईआरडीए के अध्यक्ष सुभाष चंद्र खुंटिया है, ऑप्शन नंबर बी। आईआरडीए का पूरा नाम क्या होता है? Insurance regulatory and development authority. IRDA की स्थापना कब हुई? 1999 में। हेडक्वार्टर हैदराबाद में है और हैदराबाद कहाँ है? तेलंगाना की राजधानी है। और आईआरडीए के चेयरपर्सन तो यही है सुभाष चंद्र खुंटिया। क्वेश्चन नंबर 25, आरबीआई के वर्तमान गवर्नर कौन है? Who is the governor of RBI? दम नहीं है प्रश्न में, शक्तिकांत दास होगा, ऑप्शन नंबर ए। आरबीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? Reserve bank of India. Headquarter कहाँ है? मुंबई में। और आरबीआई की स्थापना कब हुई? 1 अप्रैल 1935 को। और इसके संस्थापक कौन थे? ब्रिटिश राज। और फर्स्ट गवर्नर ऑफ आरबीआई कौन थे? ये आपका ओसबोर्न स्मिथ, इसको आप जरूर ध्यान रखें, ठीक ना। और गवर्नर वर्तमान में शक्तिकांत दास है, लेकिन कितने नंबर के हैं? 25वें नंबर के हैं। और आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि चैनल पर नए हो तो चैनल को तुरंत अभी सब्सक्राइब कर लें, और सब्सक्राइब करने के बाद इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ध्यान रहे कि ऑल नोटिफिकेशन वाला बेल आइकन आपका क्लिक रहे, ताकि नए अपडेट का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारे हैं, वेबसाइट है, यूट्यूब, टेलीग्राम, फेसबुक, सबका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, एसबीआई के अध्यक्ष कौन है? एसबीआई जो कि भारत में सबसे ज़्यादा शाखा है जिस बैंक का, उसका नाम है एसबीआई। इसके वर्तमान चेयरमैन है Dinesh Kumar Khara, option number D. SBI का पूरा नाम होता है State Bank of India. Chairperson तो यही है दिनेश कुमार खारा। हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। और इसकी स्थापना 1 जुलाई 1955 को हुई थी। अगला प्रश्न देखिए, एलआईसी के अध्यक्ष कौन है? Who is the chairman of Life Insurance Corporation of India? ये आपका होगा एम आर कुमार। एलआईसी का पूरा नाम होता है Life Insurance Corporation of India और चेयरपर्सन एम आर कुमार है। हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके संस्थापक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी कि भारत सरकार। और एलआईसी की स्थापना 1 सितंबर 1956 को हुई थी। क्वेश्चन नंबर 28, वित्तीय सचिव कौन है? Who is finance secretary? वित्त सचिव आपका अजय भूषण पांडे होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 29, राजस्व सचिव कौन है? यानी कि जिसे इंग्लिश में आप रेवेन्यू जेन सेक्रेटरी कहते हैं, ये कौन है वर्तमान में? यही होगा, सेम ही होगा, वित्त सचिव और राजस्व सचिव Ajay Bhushan Pandey, option number C. अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 30, विदेश सचिव कौन है? फॉरेन सेक्रेटरी। विदेश सचिव आपका हर्षवर्धन श्रृंगला है, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 31, गृह सचिव कौन है? यानी कि होम सेक्रेटरी। देखिए हम मंत्री को इंक्लूड नहीं किए हैं क्योंकि वो सब उतना नहीं पूछा जाता है जितना सचिव के बारे में पूछा जाता है। तो देखिए गृह सचिव कौन है, ये होगा आपका अजय कुमार भल्ला। और आप लोग ये बताइएगा कि वर्तमान में गृह मंत्री कौन है, यानी कि होम मिनिस्टर वर्तमान में कौन है। रक्षा सचिव कौन है? Defence secretary. Defence secretary वर्तमान में कौन है? ये होगा आपका डॉक्टर अजय कुमार, ठीक ना, भल्ला ना होकर के कुमार होगा। क्वेश्चन नंबर 33, कैबिनेट सचिव कौन है? देखिए आपसे ये सब नहीं पूछा जाएगा, मंत्री के बारे में बहुत कम पूछा जाता है जितना सचिव पूछा जाता है, तो आप सचिव जरूर ध्यान रखें। कैबिनेट सचिव वर्तमान में राजीव गाबा है, ऑप्शन बी।
अगला प्रश्न देखिए, नाबार्ड के अध्यक्ष कौन है? नाबार्ड एक बैंक है, ठीक ना। नाबार्ड के वर्तमान चेयरमैन कौन है? यह होगा आपका डॉक्टर गोविंद राजुलू चिंताला, यानी कि जी आर चिंताला, ऐसे इसका नाम लिखा रहता है, तो आपको घबराना नहीं है। नाबार्ड का पूरा नाम क्या होता है? National Bank for Agriculture and Rural Development. इसकी स्थापना कब हुई? 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को। ये कई बार पूछा हुआ है, नाबार्ड की स्थापना कब हुई? 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को। हेडक्वार्टर कहाँ? मुंबई में। और चेयरपर्सन यही है डॉक्टर गोविंद राजुलू चिंताला। सिडबी के अध्यक्ष कौन है? सिडबी के वर्तमान अध्यक्ष मोहम्मद मुस्तफ़ा है। ऑप्शन नंबर सी। सिडबी का पूरा नाम क्या होता है? Small Industries Development Bank for India. SIDBI की स्थापना कब हुई? 2 अप्रैल 1990 को। हेडक्वार्टर कहाँ है? उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, गोमती नदी के किनारे। और चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर यही है सिडबी बैंक के, मोहम्मद मुस्तफ़ा। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 36, एनएचबी के अध्यक्ष कौन है? एनएचबी के अध्यक्ष वर्तमान में आर वी वर्मा है। Option number A. NHB का पूरा नाम क्या होता है? National housing bank. इसकी स्थापना कब हुई? 9 जुलाई 1988 को। हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में। मैनेजिंग डायरेक्टर यही है आर वी वर्मा। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 37, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? नीति आयोग के हमेशा अध्यक्ष जो होगा भारत का प्रधानमंत्री होगा, और वर्तमान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, तो नरेंद्र मोदी नीति आयोग के अध्यक्ष है। ऑप्शन नंबर डी। और नीति का पूरा नाम क्या होता है? The National Institution for Transforming India. और नीति आयोग की स्थापना कब हुई? 1 जनवरी 2015 को। हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में। और चेयरपर्सन कौन है? नरेंद्र मोदी। और यही नीति आयोग को पहले योजना आयोग कहा जाता था, लेकिन अब इसका नाम बदलकर 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग कर दिया। अगला प्रश्न, नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? Deputy chairman. तो देखिए यहाँ पे नीति आयोग के अध्यक्ष है नरेंद्र मोदी, तो ये नहीं होगा। यहाँ पे क्वेश्चन में है उपाध्यक्ष, तब होगा आपका डॉक्टर राजीव कुमार। अगला देखिए, नीति आयोग के सीईओ कौन है? नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत है। ऑप्शन नंबर डी। सीईओ का पूरा नाम होता है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। अगला प्रश्न, सीबीडीटी के अध्यक्ष कौन है?
सीबीडीटी के अध्यक्ष पीसी मोदी है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही जवाब है। पीसी मोदी मतलब प्रमोद चंद्र मोदी। सीबीडीटी का पूरा नाम क्या होता है? Central board of direct taxes. और चेयरपर्सन तो यही है पीसी मोदी, यानी कि प्रमोद चंद्र मोदी। और सीबीडीटी की स्थापना उन्नीस को हुई थी, हेडक्वार्टर नई दिल्ली। अगला, प्रसार भारती के अध्यक्ष कौन है? प्रसार भारती के अध्यक्ष डॉक्टर ए सूर्य प्रकाश है। Option number D sorry C, ठीक ना, डॉक्टर ए सूर्य प्रकाश। और प्रसार भारती का स्थापना कब हुई? तेईस नवंबर उन्नीस सौ संतानवे को और हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और चेयरमैन डॉक्टर ए सूर्य प्रकाश है। अगला प्रश्न, यूपीएससी के अध्यक्ष कौन है? यूपीएससी के अध्यक्ष आपका प्रदीप कुमार जोशी होगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही जवाब है और ये हाल ही में बने थे। यूपीएससी का पूरा नाम क्या होता है? Union public service commission. Hindi में क्या कहते हैं? संघ लोक सेवा आयोग, ठीक ना। चेयरपर्सन कौन है? प्रदीप जोशी। और हेडक्वार्टर कहाँ है यूपीएससी का? नई दिल्ली में। स्थापना इसकी कौन किया था? Parliament of the United Kingdom, यानी कि ब्रिटेन द्वारा किया गया था। और इसके स्थापना कब हुई? एक अक्टूबर 1926 को। सीआरपीएफ के महानिदेशक कौन है? डायरेक्टर जनरल ऑफ सीआरपीएफ ये होगा आपका Kuldeep Singh. Option number A सही जवाब है। सीआरपीएफ का पूरा नाम क्या होता है? Central reserve police force. और इसकी स्थापना 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को की गई थी। सबसे इंपॉर्टेंट सीआरपीएफ का मोटो क्या है? सेवा और निष्ठा, यानी कि सर्विस एंड लॉयल्टी। और हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में। और चीफ यही है कुलदीप सिंह। अगला देखिए, बीएसएफ के महानिदेशक कौन है? बीएसएफ के महानिदेशक राकेश अस्थाना है। ऑप्शन नंबर सी। बीएसएफ का पूरा नाम क्या होता है? Border security force. Headquarter कहाँ है? नई दिल्ली में। स्थापना कब हुई थी बीएसएफ की? एक दिसंबर 1965 को। और डायरेक्टर कौन है? यही है राकेश अस्थाना। मोटो क्या है बीएसएफ का? ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, डिफेंस वालों के लिए इसको ध्यान रखना है। मोटो जीवन पर्यंत कर्तव्य है, यानी कि ड्यूटी अंतु डेथ, यानी कि मृत्यु तक ड्यूटी करना, यही हो गया। अगला प्रश्न, आईटीबीपी के महानिदेशक कौन है?
आईटीबीपी के महानिदेशक एस एस देसवाल है। ऑप्शन नंबर ए सही जवाब है। आईटीबीपी का पूरा नाम क्या होता है? इंडो टिबेटन बॉर्डर पुलिस। और इसकी स्थापना कब हुई? 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। हेडक्वार्टर कहाँ है आईटीबीपी का? नई दिल्ली में। और चीफ तो यही है एस एस देसवाल। 46 सीआईएसएफ के महानिदेशक कौन है? सीआईएसएफ के महानिदेशक एस के जायसवाल है। ऑप्शन नंबर डी सही जवाब है। सीआईएसएफ का पूरा नाम सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स है और सीआईएसएफ की स्थापना 10 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को हुआ था। हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में है। मोटो, आप जो है ना मोटो जरूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि अब कुछ दिन के बाद जो है एसएससी जीडी वाला वैकेंसी आएगी, तो ये सब आपको पढ़ के रहना है। ये आपका मोटो जो है सीआईएसएफ का प्रोटेक्शन एंड सिक्योरिटी डायरेक्टर है, सॉरी प्रोटेक्शन एंड सिक्योरिटी, ठीक ना, डायरेक्टर आपका सुबोध जायसवाल। अगला प्रश्न, एसएसबी के महानिदेशक कौन है? एसएसबी के महानिदेशक कुमार राजेश चंद्र है। ऑप्शन नंबर डी। एसएसबी का पूरा नाम क्या होता है? सशस्त्र सीमा बल। स्थापना कब हुई थी? उन्नीस में। हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में। और मोटो क्या है एसएसबी का? सर्विस सिक्योरिटी एंड ब्रदरहुड, भाईचारा। और चीफ कौन है? कुमार राजेश चंद्र। 48 आरपीएफ के महानिदेशक कौन है? Who is the director general of RPF? Option number B Arun Kumar. अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 49, एफटीआईआई के अध्यक्ष कौन है? एफटीआईआई के अध्यक्ष शेखर कपूर है। ऑप्शन नंबर ए सही जवाब है। एफटीआईआई का पूरा नाम क्या होता है? Film and television institute of India. Headquarter इसको आपको ध्यान रखना है, मुंबई में नहीं है एफटीआईआई का हेडक्वार्टर, बल्कि महाराष्ट्र में ही है, लेकिन पुणे में है। स्थापना कब हुई एफटीआईआई की? 1960 में। चेयरपर्सन शेखर कपूर। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 50, एनएचआरसी के अध्यक्ष कौन है? एनएचआरसी के अध्यक्ष एच एल दत्तू है, ठीक ना, H L Dattu. NHRC का पूरा नाम national human rights commission of India है और इसकी स्थापना कब हुई? 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में है। और इसके पहले पहले अध्यक्ष कौन थे एनएचआरसी के? रंगनाथ मिश्रा, और वर्तमान में एच एल दत्तू है। फोर्टी फिफ्टी एट रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और सीईओ कौन है?
रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष वर्तमान में सुनीता, सुनीत शर्मा है, ठीक ना। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही जवाब है। और सबसे इंपॉर्टेंट कस्टमर सर्विस नंबर कितना है रेलवे का? एक सौ उनतालीस। और चेयरमैन कौन है? सुनीत शर्मा है। और वर्तमान में रेलवे के मंत्री कौन है? पीयूष गोयल है। हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में है। और ये तो आप कई बार पढ़े होंगे इतिहास में। रेलवे बोर्ड की स्थापना कब हुई? सोलह अप्रैल अठारह सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को, ठीक ना। इसी दिन न पहला गाड़ी चली थी। अगला देखिए, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष अशोक कुमार गुप्ता है। ऑप्शन नंबर सी सही जवाब है। और भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग को इंग्लिश में competition com competition commission of India कहते हैं और शॉर्ट में सीसीआई। और कभी-कभी डायरेक्ट पूछ लेता है सीसीआई का पूरा नाम क्या होता है? Competition commission of India. और इसकी स्थापना कब हुई? 14 अक्टूबर 2003 को। हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में। और चेयरपर्सन अशोक कुमार गुप्ता। 53 डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? डीआरडीओ के अध्यक्ष वर्तमान में जी सतीश रेड्डी है। ऑप्शन नंबर बी सही जवाब है। डीआरडीओ का पूरा नाम क्या होता है? Defence research and development organisation. और इसकी स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ अंठावन में। ये कई बार पूछा गया है। डीआरडीओ की स्थापना कब? उन्नीस सौ अंठावन। हेडक्वार्टर कहाँ है? डीआरडीओ भवन नई दिल्ली में। और चेयरपर्सन सतीश रेड्डी। 54 इसरो के अध्यक्ष कौन है? Who is the chairman of ISRO? K Sivan होगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही जवाब है। और इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलुरु कर्नाटक में है। और इसके संस्थापक कौन है इसरो के? विक्रम साराभाई। और स्थापना कब हुई? 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। डायरेक्टर कौन है? के सिवन। इसरो का पूरा नाम क्या होता है? Indian Space Research Organisation. Question number 55, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही जवाब है। इसी के साथ आपका 55 क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुका है। अब एक प्रश्न आपके लिए है, संविधान दिवस कब मनाया जाता है? इस प्रश्न का सही जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है कि संविधान दिवस प्रत्येक साल भारत में कब मनाया जाता है। और अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना तो आप जो है टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। या फिर आपको दिक्कत होता है टेलीग्राम ज्वाइन करने में तो आप इस नंबर पर एक बार व्हाट्सअप कर दीजिएगा, आपको टेलीग्राम का लिंक भेज दिया जाएगा। और आप लोग वेबसाइट को ज़रूर चेक कीजिएगा कि वेबसाइट पे जो है अब कुछ दिन में क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा मात्रा में यहाँ पे आएगा, आप एक बार इस वेबसाइट को चेक कर लीजिएगा। वैसे अभी थोड़ा बहुत कंटेंट इस पर डाल दिया गया है।
तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ध्यान रहे कि इसको प्रेस करके रखना है ऑल नोटिफिकेशन वाला। और अंत में क्या कीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर लेना और लाइक करने के बाद शेयर जरूर करना। लाइक नहीं करना है नहीं कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक ना। ये आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। जय हिंद।